हेलो मेरे दोस्तों, आज आपका एक DOUBT SESSION मैं लेने वाला हूँ। प्रीवियस मैंने Video डाली थी और उसमें Video में रिगार्डिंग मेरे को बहुत सारे डाउट आए, नीचे कमेंट आए और मैंने कहा था उन कमेंट का सभी का रिप्लाई करूँगा। तो मैंने Video खोल रखी है। मेजरली कमेंट यही थे कि सर अकाउंट और लॉ, अकाउंट और मैथ के पेपर में हम रफ वर्क जब करेंगे तो हमें नीचे देखना पड़ेगा, तो उस केस के अंदर क्या तभी भी पॉपअप शो होगा या डिबार्ट होगा, ऐसा कुछ मेल आएगा इंस्टीट्यूट की तरफ से। दोस्तों इसका आंसर ये है कि पिछली बार ये हुआ था, इंस्टीट्यूट के सिस्टम में प्रॉब्लम हो रही थी। पता क्या था, इंस्टीट्यूट ने कह रखा था, प्रीवियस बार भी इंस्टीट्यूट ने कहा था कि अकाउंट और मैथ के पेपर के अंदर आप कैलकुलेटर का यूज कर सकते हैं और रफ कॉपी का यूज कर सकते हैं, ये इंस्टीट्यूट ने अलाउ करा था। बट जो थ्योरी सब्जेक्ट जैसे लॉ और इको मैनेजमेंट में, उसमें अलाउ नहीं है रफ कैलकुलेशन या कैलकुलेटर का यूज करना, उसमें अलाउ नहीं है, उसमें सख्त मना कर दिया था। तो मैं कहूंगा कि इंस्टीट्यूट ने अलाउ किया हुआ है कि अगर आपका अकाउंट का पेपर है या फिर आपका मैथ का पेपर है तो आप रफ नीचे रखकर, नीचे लिखकर और कैलकुलेटर लेकर आप इजीली, अ, अपना नीचे रफ पर कर सकते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट की प्रॉब्लम मैं बता देता हूँ, प्रीवियस बार क्या आई थी। स्टूडेंट ने क्या था सर, अ, स्टूडेंट ने मेरे से पूछा कि सर ऐसा है कि हमने इंस्टीट्यूट ने अलाउ कर रखा था कि अकाउंट और मैथ के पेपर में हम कैलकुलेटर का यूज़ कर सकते हैं या रफ वर्क का यूज़ कर सकते हैं, तो तभी भी पॉपअप शो हो रहा था कि, अ, क्या कहते हैं, पॉपअप ये शो हो रहा था कि आपका फेस डिडक्ट नहीं हो रहा, ऐसा हो रहा था। इंस्टीट्यूट ने मुझे पिछली बार ऐसा कहा था कि सर हम जब नीचे देखते हैं तो वापस सोने लगता है, फेस शो नहीं हो रहा, फेस शो नहीं हो रहा, ऐसा हो रहा है। तो इस चीज़ के लिए आपको क्या करना है मैं आपको बता दूँ। देखो सिंपली आपका जो कैमरा होगा ना, आपको अपने कैमरे को थोड़ा सा दूर रखना है। दूर रखने पे क्या होगा, इस तरीके से दूर रखिएगा, सुनना, इस तरीके से दूर। देखो मैं मैं उनके लिए कह रहा हूं जो ईमानदारी से एग्जाम दे रहे हैं, जिनको पर्पस चीटिंग करने का नहीं है, जिनका पर्पस ईमानदारी से एग्जाम देने का है, और वो भी फंस जाते हैं इन चक्करों में कि जब वो एग्जाम दे रहे होते हैं। तो मेरा ये सबसे मान बेस्ट तरीका ये है कि आप ये मानिए मेरी बात कि कैमरे को थोड़ा सा दूर रखिए, टेबल थोड़ा बड़ा लीजिएगा, कैमरे को थोड़ा सा दूर रखिए, जिससे आपका जो कैमरा है वो आपके पूरे शरीर को यहां से लेकर यहां तक के डिडक्ट कर ले, जिसमें आपका जो, अ, पेपर है ना, पेपर, जैसे कि मैं कह रहा हूं कि भाई ये मेरा पेपर है एक, मान लेते हैं, तो ये मेरा पेपर आपको कैमरे में पेपर दिखे और कैलकुलेटर भी दिखे, इस तरीके से करिए कि इन केस अगर पॉपअप भी शो हुआ तो कैमरे में ये तो शो होगा ना कि आप जो नीचे, अ, आप जो काम कर रहे थे वो नीचे पेपर में लिख रहे थे यार कैलकुलेटर का यूज कर रहे थे दोस्त। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ये डाउट अराइज हो जाता है कि भाई जब एग्जाम, मान लो एग्जाम हो रहा है, ठीक है, कैमरा सामने है, आपका कैमरा सिर्फ आपके फेस को डिडक्ट कर रहा है, ठीक है दिस, आपका कैमरा सिर्फ आपके फेस को डिडक्ट कर रहा है, तो आपका कैमरे में सिर्फ आपका फेस दिख रहा है, नीचे कुछ नहीं दिख रहा, तो इंस्टीट्यूट को क्या लगेगा, हो सकता है कि कुछ गड़बड़ चल रही है, समझ रहे हैं आप।
तो मैं उन स्टूडेंट को कहूँगा जो स्टूडेंट ईमानदारी से जिनका पर्पज चीटिंग करना वगैरह नहीं है, मैं ईमानदारी से उनका काम करना है, और मैं ये कहूँगा कि सारे दोस्त ईमानदारी से करिए क्योंकि बहुत दिक्कत आ जाएगी, आप समझने की कोशिश करिए, ऐसा मत करिएगा, कृपया करके रिक्वेस्ट है मेरी। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मैंने कहा ना मेरे मॉक टेस्ट दीजिएगा, ठीक है, मॉक टेस्ट वगैरह दीजिएगा, आप इजीली क्लियर करोगे। गलत हो रहा है बहुत सा, एक स्टूडेंट का कमेंट आया, मैं कमेंट पढ़ूंगा, सारे आपको बताऊंगा एक एक करके, थोड़ा टाइम लगा, पहले मैं जो मेजर प्रॉब्लम है वो क्लियर कर देता हूँ। तो मैंने ये कहा कि सबसे पहले आप कैमरे को इतना दूर रखिए, एक बार ट्राई कर लेना ना घर पे जाकर आप टेबल देकर, तो टेबल में कैमरे को इतना दूर रखिएगा जिससे वो कैमरा आपके फेस को तो डिटेक्ट करे ही, साथ में आपके जो कॉपी है या जो पेज है, पेपर है और जो कैलकुलेटर है वो भी दिख जाए उस कैमरे में, जिससे अगर आप नीचे देखते वक्त, कॉपी में लिखते वक्त, आंसर को प्रैक्टिस करते वक्त, कैलकुलेटर में देखते वक्त, ठीक है, सामने नहीं देख रहे तो पॉपअप तो शो करेगा, क्योंकि सिस्टम ऐसा ही है कि भाई अगर आपका फेस डिटेक्ट नहीं होगा तो पॉपअप शो करेगा, मतलब आईज वगैरह डिटेक्ट करता होगा, वो कुछ भी फेस डिटेक्ट करता होगा। तो इनकेस अगर वो शो भी करता है तो कैमरे को ये भी शो हो रहा है कि स्टूडेंट क्या कर रहा है, कॉपी में लिख रहा है या फिर वो कैलकुलेटर का यूज कर रहा है, तो वो कहीं और चीटिंग नहीं कर रहा। समझ में आ रहा है आपको क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं मैं? हाँ जी, तो अगर अकाउंट का पेपर है, अगर मैथ का पेपर है, तो आप पेपर और कैलकुलेटर का यूज कर सकते हैं, ये अलाउ है इंस्टीट्यूट की तरफ से। मेरा पर्सनली मान कहना यह है आप लोगों को कि कैमरे में ऐसा रख, ऐसी जगह रखिए सामने जहां पर आपका कैलकुलेटर और आपका पेपर और आपका फेस तीनों दिखे, जिससे इन केस अगर आप करते भी हो, कैलकुलेटर में लिखते हो और वहां पर पॉपअप भी शो होता है कि आपका डिडक्ट नहीं कर रहा, इग्नोर इट, उस, उसको तो इग्नोर कर देना। बट अगर कैमरे में दिख रहा है कि आप पेपर में लिख रहे हो तो इंस्टीट्यूट को पता है कि वो आपको कभी मेल नहीं भेजेंगे। ये तो मैं उन स्टूडेंट को बता रहा हूँ जिनका मेल आएगा ही नहीं, आ ही नहीं सकता अगर आपने ऐसा किया तो। आपका कैमरे के कैमरे में आपका पेपर शो हो रहा है, ठीक है, आपका पेन और आपका कैलकुलेटर शो हो रहा है, आप टाइप करो दिख रहा है। आप तो भाई ऑब्वियस सी बात है, जब आप पेपर में लिखोगे तो आपका सामने नहीं होगा फेस, तो पेपर में लिखते टाइम, टाइप कैलकुलेटर चलाते टाइम सामने नहीं होगा, पर वहां पर कैमरे में तो दिख रहा होगा कि आप कैलकुलेटर चला रहे हो, क्योंकि आप उस तरीके से कैमरा लगोगे दोनों दिखेगा, तो आपका कभी आपका मेल नहीं आएगा इंस्टीट्यूट की तरफ से। जिन्होंने सिर्फ फेस दिखाया फिर नीचे झुक रहे पॉपअप आएगा तो वहां पर शक कर रहता है, तो आपसे इंस्टीट्यूट पूछ लेगा फिर तो फिर रिप्लाई भी करना होता है सही तरीके से, जेन्युइन रीजन देना होता है, ऐसे नहीं कोई भी, ठीक है। तो मेरा मानना यह है कि इस तरीके से आपका कैमरा रखना है कि वो आपका पेपर उस तरीके से शो भी हो जाए, कैलकुलेटर भी शो हो जाए और आप भी दिख जाइए, ठीक है जी, क्लियर हो गया। तो ये सब क्लियर हो गया। तो उमंग का जो दोस्त था, सबसे मैं एक एक करके कमेंट पढ़ लेता हूँ। उमंग कह रहा है सर अकाउंट मैथ में तो रफ में सॉल्व करना पड़ेगा, तो नीचे देखना पड़ेगा ही ना। तो मैंने आपको कहा कि ये इसका सोल्यूशन मिल गया आपको। Sir form, sir form where we get the pass key for CM form. दोस्तों पास की जो आती है ना, ये इसने नीसुन कुमारी ने किया था ये, तो पास की डियर जब आएगी तो आपका एक जो आपका रजिस्टर ईमेल आईडी है और जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर आपने दिया था एडमिशन कराते टाइम, वो उसमें आती है पास की और शायद दोनों अलग अलग एग्ज़ाम के मतलब पहले स्लैब के लिए अलग आती है, दूसरे वाले स्लैब के लिए अलग आती है पास की, वो आपके मोबाइल नंबर से मिलेगी। तो पास की को डालकर ही आप, आपका लॉगिन बनता है, ठीक है? तो वो आएगी कब, ये बता देता हूँ, वो आएगी एग्ज़ाम से एक दिन पहले, एक दिन पहले आती है, वो एग्ज़ाम से एक दिन पहले आती है। पिछली बार तो ऐसा हुआ था दोस्त कि कल सुबह एग्ज़ाम था, लोगों की सुबह पास की आ रही थी, तो डरना मत अगर आपकी पास की नहीं आई, लोगों की सुबह तक पास की आएगी, आएगी हंड्रेड परसेंट आएगी, और अगर पास की नहीं आई कोई प्रॉब्लम हो तो दूसरे बार एग्ज़ाम होता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसमें डरने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है दोस्त। तो एक दिन एग्ज़ाम से पहले आती है और सुबह तक आती है। तो उन्होंने थैंक यू सो मच बोला, तो मैंने कहा थैंक यू जी आपको भी, welcome. Sorry sir, admit card आएगा, फाउंडेशन का आ गया, ये समझ नहीं आता मुझे। प्रभात ने कहा कि एडमिट कार्ड आ गया, पास की कब तक आएगा CMA FOUNDATION का? तो मैं बताता हूँ भाई, पास की तो एक दिन पहले आती है और सुबह तक भी आती है। सर प्रैक्टिकल पेपर को सॉल्व, इसरत ने कहा प्रैक्टिकल पेपर को सॉल्व करते टाइम तो आँखें तो नीचे हो जाएगी। मैंने आंसर दिया ना आपको, प्रैक्टिकल थ्योरी सब्जेक्ट में ऐसा मत करिएगा दोस्त, क्योंकि थ्योरी सब्जेक्ट में सख्त मना करा था इंस्टीट्यूट ने कि थ्योरी सब्जेक्ट में आप ना तो कैलकुलेटर ना ही आपकी वेब पेपर, आपका आँखें बिल्कुल सामने, आपका फेस सामने ही होना चाहिए, वहीं पढ़ो, वहीं सोचो और वहीं आंसर टिक करो, ठीक है जी। रुद्रा कह रहे हैं thank you so much sir, वही उनकी प्रॉब्लम थी अकाउंट में, तो मैंने आपको बताया। समथिंग न्यू, समथिंग न्यू की भी प्रॉब्लम है अकाउंट के अंदर, वही मैंने आपको बताया। सारी मेजरली प्रॉब्लम थी अकाउंट, वो जो मैंने आपको पहले ही दे दिया। आ, मैं वो प्रॉब्लम ढूंढता हूँ जो यूनिक प्रॉब्लम है जो स्टूडेंट ने मुझसे पूछी है। श्रेया ने पूछा है, श्रेजा ने पूछा है कि सर सम करने के लिए टाइम क्या करूँ, सर कम सम करते टाइम क्या करूँ। मैंने कहा ना जब भी आप सम करते हो अकाउंट के वगैरह को सॉल्व करना है तो आप पेपर का यूज कर सकते हैं, पर यह याद रहे कि कैमरा में जो आपका फ्रंट कैमरा रहेगा, फ्रंट कैमरा ऑन रहता है, उसको मोबाइल को उस तरीके से रखिए, या अपना वेबकैम या फिर कंप्यूटर का लैपटॉप वगैरह जो भी उस तरीके से रखिए जो आपका पेपर भी दिखे। या अगर आपका पेपर नहीं दिख रहा तो नीचे कोई फट्टा सा लगा लीजिए या बुक वगैरह रख लीजिए जिसमें आपका ऊपर रख दे, जिसमें पेपर और फोन, फेस के ऊपर नहीं आना चाहिए पेपर, यहाँ से नीचे रहना चाहिए और कैमरे में ये भी दिखना चाहिए जिससे उसको उनको लगे कि हाँ भाई पेपर में ही काम हो रहा है। पीयूष का एक कमेंट था कि सर एग्जाम वाइवा लैपटॉप सही रहेगा या मोबाइल में सही रहेगा। दोस्तों एग्जाम में इसके बारे में बता दूँ कि लैपटॉप और वाइवा, लैपटॉप में बहुत सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम आई थी पिछली बार। क्या हुआ था, पहले तो वो चार्जिंग पे लगाना जरूरी है लैपटॉप को, ठीक है ना, लैपटॉप को चार्जिंग पे लगाना जरूरी है क्योंकि अगर आप चार्जिंग नहीं करते तो लैपटॉप बंद हो जाता है और बंद हो गया तो फिर दिक्कत आ जाएगी, फिर कोई कुछ नहीं कर पाता। और अगर लैपटॉप, मेरा ये पर्सनली गाइडेंस है कि अगर आपके पास अच्छा मोबाइल है, ठीक है, तो मोबाइल को प्रेफरेंस दीजिए। और अगर, अगर आपके पास लैपटॉप बढ़िया है और आपकी नेट कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है और लैपटॉप का बैकअप भी बहुत अच्छा है, चार्जिंग का है, लाइट वाइट नहीं जाती, तो लैपटॉप का यूज़ करिए। लाइट नहीं जाएगी, और अब चार्जिंग बैकअप सही है, लाइट नहीं जाती, लैपटॉप का बैकअप सही है, लैपटॉप में कनेक्टिविटी का कोई इशू नहीं आ सकता, तो फिर लैपटॉप के लिए प्रेफर करिए। Otherwise mobile is best. Mobile को फुल चार्ज कर लीजिए एक घंटे दो घंटे पहले। फुल चार्ज करने के बाद उसमें कोई भी कनेक्टिविटी इशू नहीं रहती। मोबाइल डाटा ऑन कर लीजिए, किसी का हॉटस्पॉट चलाकर भी ऑन रख लीजिए, ठीक है दोस्त। चलो, तो कनेक्टिविटी इशू मत करिएगा बस किसी भी कारण के। तो उसमें क्या होता है, उसमें टाइम भी कंज्यूम होता है। अगर कनेक्टिविटी बाद में टाइम कंज्यूम होगा और टाइम कंज्यूम होने के बाद आपको कोई एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलने वाला। भाई आपका भाई मान लो दस पंद्रह मिनट आपका नेट कनेक्टिविटी के लिए नहीं हो पाया पेपर, तो एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलेगा जी आपको, उतने में टाइम में आपको करना होगा। तो कनेक्टिविटी का थोड़ा ध्यान रखिएगा आप। तो ये कह रहे हैं सर वॉशरूम कैसे परमिशन लेनी होगी, तो भैया मैं आपको बताऊं, कमल कह रहे हैं कि वॉशरूम के लिए कैसे परमिशन लेनी होगी, तो मैं आपको बताऊं, दो घंटे का पेपर होता है, दो घंटे पहले आप सारा काम कर लीजिए जो करना है, उसके बाद ही आप पेपर दीजिएगा। दोस्तों क्या होता है, रिक्सी वाला काम है कि पहले आपको प्रोटेक्टर को फोन करना है, वेस्टेज ऑफ टाइम मैं आपको बता रहा हूं, प्रोटेक्टर को फोन करना है, वो इस कारण है, वॉशरूम का है वो इस कारण है कि वो इमरजेंसी है। अगर आप उस चीज को यूटिलाइज कर रहे हो तो आप गलत कर रहे हो, उस चीज को चीटिंग के पर्पज से यूटिलाइज करोगे तो गलत है, उसमें कुछ नहीं कर सकते। तो वो स्ट्रिक्टली मना है जब कोई इमरजेंसी है, उसके लिए आप वॉशरूम के लिए आपको प्रोटेक्टर का नंबर आता है, ठीक है नहीं, आपके मेल, आपके मैसेज या मेल पे प्रोटेक्टर का, प्रोटेक्टर कौन होता है, जो आपको देख रहा है एग्जाम देते टाइम, जो आपको देखेगा। भाई सामने आप एग्जाम दे रहे हो, आपके कैमरा खुला हुआ है, तो वो अपने सिस्टम से आपको देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं, ठीक है। तो वो उनका नंबर आपके पास आएगा, जो आपका, जो आपको देख रहा है उनका नंबर आपके पास आएगा। आप उनको कॉल करोगे, मेल पे नंबर आएगा, आप उनको कॉल करोगे सर अर्जेंट है, वॉशरूम जाना है, तो तो मैं पर्सनली क्या करूंगा कि भाई दो घंटे के लिए कोई वॉशरूम नहीं आता, उससे पहले हो जाइए सुबह सुबह फ्रेश। अच्छा, और बाकी की इन्फॉर्मेशन भी दे रहा हूँ। निशान कह रहे हैं but sir webcam is not compulsory for foundation isn't it, if yes what about those who are giving exam through mobile. तो निशांत मैं कह रहा हूं कि वेबकैम तो दोस्त कंपलसरी है, देखो कैमरा कंपलसरी है, वेबकैम कंपलसरी नहीं है। अगर आपके लैपटॉप के अंदर कैमरा है तो कैमरा लगाइए, वेबकैम है तो वेबकैम लगाइए। मोबाइल के अंदर फ्रंट कैमरा होता है तो फ्रंट कैमरे से मोबाइल कैमरा ऑन होना चाहिए एग्जाम देते टाइम, कैमरा बंद नहीं होना सकता, चाहे लैपटॉप में दो, चाहे मोबाइल में दो, चाहे टैब में दो, किसी में भी दो, कैमरा ऑन होना चाहिए। मोबाइल के लिए फ्रंट कैमरा होता है और लैपटॉप के लिए तो लैपटॉप का फ्रंट इनबिल्ट कैमरा या लैपटॉप का मेन वेब कैम, ठीक है जी निशांत, क्लियर है? ठीक है। तो मेजरली प्रॉब्लम यही थी कि वो अकाउंट और लॉ के पेपर, अकाउंट और मैथ के पेपर को कैसे सोल्व करेंगे, वो तो मैंने आपको क्लियर कर दिया। बाकी पास की एक दिन पहले आती है, कभी-कभी लोगों किसी किसी स्टूडेंट की सुबह भी आती है, ठीक है। तो मेल करते रहिएगा, पास की जब भी आएगी मैं आपको अपडेट दूंगा। बिल्कुल मेरे साथ जुड़े रहिए दोस्तों, फाउंडेशन जब तक आपका पेपर नहीं होता ना तब तक आपके साथ मेरे साथ जुड़े रहे, और इंटर में भी आपकी हेल्प करूंगा, फाउंडेशन में जुड़े, जब तक पास की आती, आती है, पास की का अपडेट सब इमीडिएटली आपको मिलता रहेगा। तो अगर आपने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो दोस्तों करिए जरूर, और बेल आइकन को दबाइए, क्योंकि जो फाउंडेशन से रिलेटेड सितंबर जैसे जैसे पास आता है तो उसमें अपडेट ज्यादा आते हैं, तो अपडेट देते रहूंगा। मॉक टेस्ट मैंने आपको बताया चालू करूंगा, मॉक टेस्ट मेरा चालू होने वाला है रक्षाबंधन के बाद से, तो वो मॉक टेस्ट आप जरूर दीजिए, कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं है।
नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा टेलीग्राम का, टेलीग्राम ज्वाइन करके रखिए क्योंकि अपडेट वहां भी मैं देता हूं पहले, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। Foundation student only, not for inter, not for final, सिर्फ FOUNDATION स्टूडेंट के लिए है वो Telegram Channel. नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में सारा मिल जाएगा। अनअकैडमी में मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी जिसमें आप जाकर मॉक टेस्ट वगैरह देंगे रक्षाबंधन के बाद जो मैं चालू करने वाला हूँ उसकी मैं अपडेट भी देते रहूंगा। कोई भी प्रॉब्लम है फिर दोबारा नीचे कमेंट करिए, कोई भी ऐसा इशू आ रहा है नीचे कमेंट कर दिए, फिर एक पर्टिकुलर Video बना दूंगा उसके लिए, आपकी प्रॉब्लम सारी सॉल्व कर दूंगा। धन्यवाद, thank you, thank you very much.